देखिए, आप ज़िंदगी में कितनी बार हारे हैं ये कोई मायना नहीं रखता, क्योंकि आप केवल जीतने के लिए पैदा हुए हैं। आप खुद पर विश्वास कीजिए, आप वो हर काम कर सकते हैं जो दुनिया दुनिया का कोई भी व्यक्ति जो है सफल व्यक्ति कर सकता है। तो आपको भी सफल बनना है, अपने लक्ष्य की तरफ फोकस कीजिए। देखिए, आज है 21 दिसंबर का दिन और आज के वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे जो कि आपकी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन सबसे पहले बता दूँ, देखिए जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक मिल जाए। और देखिए, वार्षिकांक की जो सीरीज चल रही है इसका सोलहवां वीडियो कल मैंने शाम को अपलोड कर दिया था, आज सत्रहवां वीडियो आ जाएगा और हो सके अठारहवां वीडियो भी आज ही आ जाए, ठीक है। तो इसको देखते रहिए। टोटल पैंतीस सौ करंट अफेयर का जो सीरीज है ये मुझे कंप्लीट करना है इसी महीने में, ठीक है। और देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस यानी कि इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे जो है ये कब मनाया जाता है। तो देखिए, हर साल 20 दिसंबर को हम अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस को मनाते हैं। और देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 22 दिसंबर 2005 को संकल्प साठ बटे दो सौ नौ के द्वारा मानव एकता को एकजुटता के मौलिक और सार्वभौमिक अधिकारों के रूप में मान्यता दी गई थी, जो कि 21वीं सदी में लोगों के बीच संबंधों को दर्शाता है। और इस संबंध में ही प्रत्येक 20 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस के रूप में मनाए जाने का निर्णय लिया गया था। तो तब से जो है हम 20 दिसंबर को क्या मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस। और दूसरा प्रश्न माना है कि किस राज्य की सरकार ने फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी कार्यक्रम शुरू किया। देखिए, इस प्रकार की जो योजनाएं हैं, कार्यक्रम है, ये बहुत ही चर्चा में रहती हैं और मुझे लगता है कि सभी परीक्षाओं में लगभग इसलिए पूछ ली जाती हैं क्योंकि ये हमारे समाज, हमारे जीवन से जुड़े हुई हैं, ठीक है। तो लाइब्रेरी देखिए, बहुत सारे लोग चाहते हैं कि यार कहीं लाइब्रेरी होती मुझे पुस्तक पढ़ने को मिल जाता। तो स्पेशली तमिलनाडु की सरकार ने इसलिए जो है फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी कार्यक्रम शुरू किया है। और स्पेशली ये कार्यक्रम किन लोगों के लिए है, देखिए तमिलनाडु की सरकार ने फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी कार्यक्रम जो शुरू किया है, इसके माध्यम से किताबें सीधे उन लोगों को प्रदान की जाएंगी जो कि राज्य के द्वारा संचालित पुस्तकालयों तक पहुंचने में असमर्थ हैं। यानी कि जितने भी सरकारी लाइब्रेरी हैं, जो लोग इस सरकारी लाइब्रेरी तक नहीं पहुंच सकते हैं, जैसे कि विकलांग हो लोग हो गए, बुजुर्ग हो गए, बच्चे हो गए और अस्पताल में भर्ती मरीज हो गए, तो उन सभी तक जो है सरकारी लाइब्रेरी से किताबें पहुंचाई जाएंगी, ठीक है। तो याद रखिएगा, फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी कार्यक्रम को तमिलनाडु की सरकार ने शुरू किया है। और अगला प्रश्न हमारा कि भारत के किस शहर को भारत की जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी के तहत अर्बन ट्वेंटी यानी कि यू ट्वेंटी साइकिल की मेज़बानी के लिए चुना गया है। तो देखिए, अर्बन ट्वेंटी साइकिल की मेज़बानी करेगा अहमदाबाद, जो कि गुजरात का एक शहर है। देखिए, गुजरात राज्य के अहमदाबाद शहर को भारत की जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी के तहत यू ट्वेंटी साइकिल की मेज़बानी के लिए चुना गया है। और अभी हाल ही में जो गुजरात के मुख्यमंत्री हैं, इनके द्वारा अर्बन ट्वेंटी या फिर यू ट्वेंटी के लोगो और वेबसाइट और सोशल मीडिया हैंडल का अनावरण किया गया। देखिए, अर्बन ट्वेंटी का जो आयोजन है ये अगले वर्ष फरवरी 2023 में जी ट्वेंटी शेरपाओं की बैठक के साथ शुरू होगा और ये अर्बन ट्वेंटी मेयरों के शिखर सम्मेलन के साथ समाप्त होगा। इसको नोट कर लीजिएगा।
और अगला प्रश्न हमारा कि एसएसबी यानी कि सशस्त्र सीमा बल का जो स्थापना दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो देखिए 20 दिसंबर को हर साल एसएसबी का स्थापना दिवस मनाते हैं। देखिए जो आपका एसएसबी है इसने सुरक्षित और समृद्ध भारत के प्रति समर्पण के साथ 20 दिसंबर 2022 को अपना उनसठवां स्थापना दिवस मनाया था। देखिए जो आपका सशस्त्र सीमा बल है या फिर एसएसबी है, ये एक भारतीय सीमा सुरक्षा संगठन है जो कि नेपाल और भूटान के साथ देश की सीमाओं पर गश्त करता है और ये पाँच केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में से एक है जो कि गृह मंत्रालय के अधीन काम करते हैं। देखिए जो आपका एसएसबी है इसका स्थापना दिवस 20 दिसंबर उन्नीस है, यानी कि इसकी स्थापना जो है 20 दिसंबर उन्नीस को की गई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। और अगला प्रश्न है कि इंडियन नेवी में शामिल हुई पांचवी स्कॉर्पियन श्रेणी की जो पनडुब्बी है इसका क्या नाम है? तो देखिए इंडियन नेवी में शामिल हुई पांचवी स्कॉर्पियन पनडुब्बी का नाम I N S Vagir है। यहाँ पे इसकी फोटो आपको दिख रही है। देखिए जो आपका I N S Vagir है इसका निर्माण जो है Mazagon dock ship builders limited Mumbai में किया गया है। और I N S Vagir जो है ये प्रोजेक्ट 75 के तहत बनाई गई छह स्कॉर्पियन शैली की जो पनडुब्बियाँ हैं उनमें से ये पांचवा है, यानी कि अब तक चार पनडुब्बियाँ लॉन्च हो गई थी, पांचवा आपका है I N S Vagir और छठवां अभी निर्माणाधीन है, ठीक है। और देखिए इस I N S Vagir पनडुब्बी को पूर्ण रूप से स्वदेशी टेक्निक से इस्तेमाल किया गया है। और देखिए इसका जो ट्रायल है समुद्री परीक्षण ये एक फरवरी 2022 को शुरू हो गया था और फाइनली अब जाके इसका टेस्टिंग जो कंप्लीट हो गया है। तो इसके बाद जो है अब इसको इसी महीने दिसंबर 2022 में ही I N S Vagir को इंडियन नेवी में शामिल कर लिया गया है, ठीक है। परीक्षा में देखिए गुमराह कैसे करते हैं लोग, पूछेगा कि बताओ भैया I N S Vagir क्या है, एक पनडुब्बी है या फिर युद्धपोत है या फिर हवाई जहाज़ का नाम है या फिर हेलीकॉप्टर का नाम है। तो सही उत्तर इसका क्या होगा, ये एक जो है स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है I N S Vagir. और अगला कि हाल ही में फ्रांस के किस फुटबॉलर ने अपने 35वें जन्मदिन पर इंटरनेशनल फुटबॉल से संन्यास ले लिया? तो देखिए जो आपके करीम बेंजेमा है, इन्होंने अपने 35वें जन्मदिन पर इंटरनेशनल फुटबॉल से संन्यास ले लिया है। देखिए जो आपके फ्रांस के फुटबॉलर और रियल मैड्रिड के कप्तान करीम बेंजेमा हैं, इन्होंने 2014 फीफा विश्व कप में फ्रांस की ओर से टॉप स्कोरर के रूप में काम किया था। तो 2014 में ये टॉप स्कोरर रहे थे, लेकिन चोट के कारण 2022 का फीफा विश्व कप जो था तो उसमें करीम बेंजेमा पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे। देखिए जो करीम बेंजेमा है इनको पेरिस में पुरुषों का बैलन डी और अवार्ड भी दिया गया था अभी हाल ही में 2022 का। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस कंपनी के माध्यम से इंफ्रा डेवलपर्स के लिए भारत के पहले श्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस को लॉन्च किया? तो देखिए ये कंपनी बजाज अलियांज है। याद रखिएगा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने बजाज अलियांज के माध्यम से इंफ्रा डेवलपर्स के लिए भारत के पहले सिक्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस को लॉन्च किया है। ये सिक्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस है क्या, जो कि इंफ्रा डेवलपर्स के लिए लॉन्च किया है, इसको हम दो लाइन में समझेंगे। देखिए जो आपका सिक्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस है ये इंफ्रा डेवलपर्स की बैंक गारंटी की निर्भरता को कम करेगा और जो आपका सिक्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस होगा ये बीमा प्रिंसिपल के लिए एक रिस्क ट्रांसफर टूल है, जो कि कॉन्ट्रैक्टर यानी कि ठेकेदार के द्वारा अपने कॉन्ट्रैक्ट यानी कि ठेके को पूरा न कर पाने की स्थिति में होने वाले नुकसान से बचाता है। कहने का मतलब ये है कि अगर आपने जो है मान लीजिए कोई पानी की टंकी उसका निर्माण करने का ठेका लिया है, तो अगर आप जो है बजाज अलियांज से अपना सिक्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस करा लेंगे तो अगर आप मान के चलिए कि अगर आपको एक करोड़ रुपए मिल रहे हैं, ठीक है, तो एक करोड़ में आपको ये कंप्लीट करना है पानी की टंकी, लेकिन आप इसको बनाते बनाते एक करोड़ पच्चीस लाख खर्च कर दिया आपने इसमें, तो आपका जो है नुकसान जो हो रहा है, ठीक है, मान लीजिए तो नुकसान होगा तो आप काम करेंगे नहीं, छोड़ के भाग जाएँगे। तो इसी समय जो आपका ये सिक्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस होगा तो आपको नुकसान से बचा लेगा। देखिए आठवां प्रश्न हमारा कि हाल ही में जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक के तहत किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश का एसपीआई स्कोर सबसे अधिक रहा? तो देखिए ये राज्य आपका है पुदुचेरी। देखिए institute for competitiveness and social progress imperative के द्वारा राज्यों और जिलों के लिए बनाया गया सामाजिक प्रगति सूचकांक जारी किया गया है अभी हाल ही में। और जो आपका सामाजिक प्रगति सूचकांक है यानी कि एसपीआई यानी कि सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स है, ठीक है, तो ये स्कोर के आधार पर राज्यों और जिलों को सामाजिक प्रगति की छह स्तरों के तहत दिया गया है। और देखिए जो आपका पुदुचेरी है ये बहुत उच्च सामाजिक प्रगति यानी कि वेरी हाई सोशल प्रोग्रेस के तहत देश में सबसे अधिक एसपीआई स्कोर यानी कि 65.99 वाला जो है राज्य है, यानी कि सबसे अधिक एसपीआई स्कोर वाला राज्य कौन सा है भारत का? पुदुचेरी है। और नौवां प्रश्न है कि नवंबर में कुल व्यापार घाटा कितना रहा? तो देखिए नवंबर 2022 में भारत का व्यापार घाटा ग्यारह दशमलव एक एक अरब डॉलर रहा था। देखिए इस साल नवंबर में वस्तुओं और सेवाओं के लिए भारत का समग्र व्यापार घाटा गिरकर ग्यारह दशमलव एक एक बिलियन डॉलर हो गया, जो कि साल पहले यानी कि पिछले साल और महीने पहले के स्तर से कम है, ठीक है। और दसवां प्रश्न हमारा है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी सभी योजनाओं के लिए आधार कार्ड को, को अनिवार्य कर दिया है? तो देखिए तमिलनाडु में जो है अब जितनी भी योजनाएँ होंगी सबके लिए आधार कार्ड को अनिवार्य कर दिया गया है। और देखिए आधार कार्ड को इसलिए अनिवार्य किया गया है क्योंकि देखिए बहुत सारे योजनाएँ ऐसी हैं मतलब भारत सरकार की या फिर केंद्र सरकार की, तो उसमें क्या है कि मतलब जो कुछ लोग फर्जी तरीके से जो है अपना नामांकन या अपनी फॉर्म वगैरह भर लेते हैं और उस योजना का लाभ लेते हैं जबकि वो उसके पात्र नहीं होते हैं। तो मैक्सिमम देखिए जो बालिग लोग हैं एटीन प्लस वही सरकारी योजनाओं का लाभ ले सकते हैं। तो इसीलिए जो है सरकार ने कहा है कि अगर आपको कोई भी सरकारी योजना का लाभ चाहिए तो आप जो है अपना आधार संख्या का प्रमाण प्रस्तुत करिए और अपना वेरिफिकेशन कराइए, तब आपको जो है सरकारी योजनाओं के लिए इनरोल किया जाएगा। तो इसीलिए सभी सरकारी योजनाओं के लिए आधार कार्ड को तमिलनाडु की सरकार ने अनिवार्य कर दिया है। तो ये थे आपके आज के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। और अब हम बात करेंगे आज के सभी डे पे। देखिए जो आपका गोवा मुक्ति दिवस है ये कब मनाया जाता है बताइए। और आपको बताना है कि फीफा विश्व कप 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है बताइए। नहीं पता है तो कल का वीडियो देख के रिवाइज कर डालिएगा, क्योंकि मैंने फीफा विश्व कप से संबंधित सारे प्रश्नों को जो है करा दिया था कल के वीडियो में, तो वहीं से सारे प्रश्न पूछे जाएंगे, उसको रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। और तीसरा प्रश्न आपके लिए कि फीफा विश्व कप 2022 में गोल्डन बॉल अवार्ड किसको दिया गया बताइए। और देखिए अभी हाल ही में किस स्थान पर national animal resource facility for biomedical research का उद्घाटन किया गया है बताइए। और देखिए किसको 2032 ओलंपिक आयोजन समिति के सीईओ के रूप में नामित किया गया है बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के क्षेत्रों की। देखिए जो आपका नई दिल्ली है तो नई दिल्ली ने इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट 2022 का मेजबानी किया था और मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब सरगम कौशल ने जीता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस को हम 18 दिसंबर को मनाते हैं। और देखिए जो आपका लखनऊ जो कि उत्तर प्रदेश की राजधानी है, यहाँ पर भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख समिति के तिरसठवें सत्र का आयोजन किया गया था। और देखिए अभी हाल ही में भारत ने 18 दिसंबर को मुंबई के नौसेना डॉकयार्ड में अपना नवीनतम स्टील्थ गाइडेड मिसाइल विध्वंसक मोरमुगाओ को जो है कमीशन किया था। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। आप लोग वार्षिकांक की वीडियो को देखते रहिए और कमेंट बॉक्स में बताते रहिए कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है। जय हिंद।